नेतन्याहू और हिटलर में कोई खास अंतर नहीं है। 24 घंटे में 50 से ज्यादा इजराइल के सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया और तस्वीर वीडियो बहुत तेजी से वायरल होता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसमें मारे गए इजराइल के सैनिकों को हेलीकॉप्टर के जरिए इजराइल लाया जा रहा है। नमस्कार, मेरा नाम NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं national dastak. आप सबको पता है नेतन्याहू डरपोक है, नेतन्याहू क्रूर प्रधानमंत्री है। नेतन्याहू अब तक बीस हजार से ज्यादा लोगों का कत्ल करवा चुका है और इसीलिए दुनिया के तमाम मुल्क ऐसे हैं, दुनिया के तमाम लोग ऐसे हैं जो खुल के ऑन कैमरा ये बात कह रहे हैं कि नेतन्याहू को मारा जाना चाहिए, क्योंकि बीस हजार से ज्यादा बेगुनाहों का कत्ल नेतन्याहू करवा चुका है। और इसीलिए एक बड़े मुस्लिम नेता कैमरे के सामने आए, उन्होंने कहा हिटलर और नेतन्याहू में कोई खास अंतर नहीं है। किस नेता ने कहा आगे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इंडिया टीवी क्या कुछ लिख रहा है मैं उसको बता देता हूं। हिटलर से अलग नहीं है बेंजामिन नेतन्याहू, इजरायली पीएम को जाने किस देश के मुस्लिम नेता ने कहे एक कठोर शब्द। आप सबको पता है कि इजरायल और हमास का युद्ध लगातार चल रहा है। इंडिया टीवी आगे लिखता है, इजरायल हमास युद्ध के बीच प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू को लेकर एक देश के मुस्लिम लीडर की बड़ी प्रतिक्रिया सामने आई है। इस मुस्लिम नेता ने बेंजामिन नेतन्याहू की तुलना हिटलर से की है। इस बयान के सामने आने के बाद नेतन्याहू आग बबूला हो गए हैं। गजा में इजरायली सेना के ताबड़तोड़ हवाई और जमीनी हमले में मारे जा रहे आम फिलिस्तीनियों के संदर्भ में उन पर यह कठोर टिप्पणी की गई। बता दें कि हमास के हमले के जवाब में अब तक गजा में इजरायली सेना ने बीस हजार से अधिक लोगों को मौत के घाट उतारा है। इसमें ज्यादातर फिलिस्तीनी नागरिक शामिल हैं। गजा पर इजरायल की ओर से लगातार बरपाए जा रहे इस कहर और आम जनों के भीषण संहार से दुखी तुर्की के राष्ट्रपति ने नेतन्याहू को हिटलर बताया है। नेतन्याहू तुम हिटलर हो, तुर्की के राष्ट्रपति साफ शब्दों में कहते हुए दिखाई दे रहे हैं। और वहीं अपनी टिप्पणी में राष्ट्रपति रेसेप ने बुधवार को कहा कि प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हिटलर से अलग नहीं है। उनकी यह प्रतिक्रिया गजा के साथ इजरायल के युद्ध पर उनकी आलोचना करते हुए सामने आई है। एर्दोगन ने कहा कि हिटलर और नेतन्याहू में ज़्यादा फर्क नहीं है और तुर्की लगातार विरोध कर रहा है। तुर्की लगातार मांग कर रहा है कि सीज फायर पर इजराइल मान जाए, बेगुनाहों को ना मारा जाए। आज 28 दिसंबर है और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने नेतन्याहू से कहा था, नेतन्याहू आपके पास 31 दिसंबर 2023 तक का ही समय है, अगर आप नहीं सुधरें, अगर आपने युद्ध को नहीं रोका, इसका अंजाम बहुत ही ज़्यादा बुरा होने वाला है। और अब लगातार इजराइल के सैनिकों को मारा जा रहा है और डरा, सहमा, कायर, मूर्ख इजराइल का प्रधानमंत्री अपने ही नागरिकों को मौत के घाट उतरवा रहा है, अपने ही सैनिकों को मरवा रहा है और जो सैनिक युद्ध में घायल हो जा रहे हैं उनसे कह रहा है तुम जाओ बेगुनाहों को मार कर आओ, उसके बदले तुमको पैसा मिलेगा, उसके बदले तुमको ताकत दी जाएगी, उसके बदले तुमको लड़की दी जाएगी। यानी घायल सैनिकों को लड़की के पास भेजने का काम नेतन्याहू लगातार कर रहा है। आप सोचिए कि क्या कोई प्रधानमंत्री इतना क्रूर हो सकता है कि अपने सैनिकों को लालच देता है, लालसा देता है, तुम्हारी बीवी तो अलग है लेकिन हम तुमको अलग से लड़की मुहैया करवाएंगे और तुम जिस देश की लड़की कहोगे उस देश की लड़की को ला करके हम मुहैया करवाने का काम करेंगे। आप सोचिए, इंसान है या जानवर, समझ में नहीं आता। आपके लिए कमेंट बॉक्स खुला है, आप लोग बताइएगा नेतन्याहू क्या वास्तव में इंसान कहलाने लायक है? आज तकरीबन 155 मुल्क ऐसे हैं जो नेतन्याहू से सवाल पूछ रहे हैं, नेतन्याहू के खिलाफ हैं, इजराइल के खिलाफ हैं, लेकिन नेतन्याहू है कह रहा है कि अगर युद्ध को रोक दिया जाता है उसकी गद्दी चली जाएगी, लेकिन अब इसका अंजाम बहुत ही ज़्यादा बुरा होने वाला है। जनसत्ता लिखता है, इजराइल ने ईरान के सीनियर कमांडर को मार गिराया, राष्ट्रपति इब्राहिम बोले इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। यानी ईरान जो है वो भी अपनी नज़र अब तिरछी करते हुए दिखाई दे रहा है। यानी अगले कुछ दिनों में, अगले कुछ ही हफ्तों में आप तक ये खबर पहुंच जाएगी, नेतन्याहू का दुनिया से नामो निशान मिट गया और इजराइल का नाम नक्शे से हमेशा हमेशा के लिए मिट गया। लेकिन नेतन्याहू इस बात को समझ नहीं रहा है। लेकिन जबकि मैं लगातार नेतन्याहू को आगाह कर रहा हूं, बता रहा हूं, नेतन्याहू अभी मान जाओ, अभी तुम्हारे पास वक्त है, लेकिन अगर तुम मानोगे नहीं अंजाम बहुत ही ज़्यादा बुरा होगा। क्योंकि युद्ध के आज 81 दिन पूरे होने जा रहे हैं और अगर युद्ध और लंबा खिंचता है तो यकीन मानिए दर्शकों, फिलिस्तीन पूरी तरीके से आज़ाद हो जाएगा और इसराइल हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। नेतन्याहू का कुछ भी नहीं हो सकता। नेतन्याहू अपनी गद्दी बचाने के लिए बेगुनाहों को मरवा रहा है। उसमें महिलाएं शामिल हैं, उसमें 15-17 दिन की बच्ची शामिल हैं, उन सबको नेतन्याहू लगातार मरवा रहा है। अब आप देखिए, पूरी दुनिया में इसराइल के खिलाफ आंदोलन हो रहा है। इंडिया टीवी लिखता है, अमेरिका में फिलिस्तीन समर्थकों ने मचाया उत्पात, न्यूयॉर्क और लॉस हवाई अड्डों के मार्ग कर दिए अवरुद्ध। अमेरिका में फिलिस्तीन के समर्थकों ने न्यूयॉर्क और लॉस एंजलिस हवाई अड्डों के मार्ग को अवरुद्ध कर यात्रियों के लिए भारी मुश्किल पैदा कर दी। काफी देर तक दोनों मार्गों को बंद कर दिया गया। यात्रियों को काफी समस्या हुई। पुलिस ने कई प्रदर्शनकारियों को गिरफ्तार करके मार्ग को खुलवाने का काम किया है। अब आप सोचिए कि भारत हो, अमेरिका हो, जापान हो, न्यूजीलैंड हो, सऊदी अरब हो, ईरान हो, इराक हो, दुनिया के तमाम जो मुल्क हैं सभी जगहों पर फिलिस्तीन के समर्थन में आंदोलन हो रहा है और फिलिस्तीन को आज़ाद करने की मांग लगातार की जा रही है। लेकिन नेतन्याहू जिस तरीके से 155 मुल्क तुम्हारे खिलाफ हैं, तुम यकीन मानो तुम्हारा खात्मा होना पूरी तरीके से तय है, क्योंकि 24 घंटे के भीतर तुम्हारे 50 से ज़्यादा सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया गया है। और वहीं जो अमरेश मिश्रा हैं, ये लिखते हैं, 27 तारीख की खबरें दे रहे हैं, ये लिखते हैं कि अल यासीन 105 गोले से खान यूनिस के उत्तर में एक आईडीएफ टैंक और सैन्य वाहक को निशाना बनाया। जुहार अल दिक के पास फिलिस्तीन रेजिडेंस ने आईडीएफ सेनाओं के साथ तीव्र संघर्ष किया, जिसके परिणाम स्वरूप इजरायली मारे गए हैं। और वहीं उनका दूसरा ट्वीट है, ये दूसरे ट्वीट में लिखते हैं, हमास ने उत्तर गजा पट्टी जबालिया अल बलाद क्षेत्र के पश्चिम अबू शबक एक्सिस पर अल यासीन 105 गोलों के साथ दो आईडीएफ टैंकों को निशाना बनाया है। यानी लगातार निशाना बनाया जा रहा है, लगातार इसराइल के सैनिकों को मारा जा रहा है। और हुती ने, मैंने कल ही आपको जानकारी दी थी, हुती ने 20,000 से ज्यादा लड़ाकों को मैदान में उतार दिया है और इसराइल को मिट्टी में मिलाने का काम हुती ने ठान लिया है। किसी भी तरीके से इसराइल को मिट्टी में मिलाना है। और जैसे जैसे दिन बढ़ता जा रहा है, युद्ध के दिन जैसे जैसे बढ़ते जा रहे हैं, ठीक वैसे ही खबरें हमारे सामने आ रही हैं कि इसराइल अब हर एक तरीके से कमज़ोर होता हुआ दिखाई दे रहा है। और जो साथी था इसराइल का अमेरिका, उसने भी लगभग लगभग इसराइल के हाथ को छोड़ दिया है और इसीलिए इसराइल का खात्मा होना पूरी तरीके से तय है।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोग हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में पूरी खबर को लेकर के जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।